एक तरफ सलार फिल्म है और दूसरी तरफ डंकी फिल्म है। Dunki फिल्म Box Office पर अपना दम तोड़ रहा है, यानी Bollywood साउथ के आगे अपना दम तोड़ रहा है। क्यों तोड़ रहा है, इसका कारण जानिए। क्योंकि जो खानों के खान, महाखान कहे जाने वाले Shahrukh Khan का फिल्म आता है 21 दिसंबर 2023 के दिन रिलीज होता है डंकी फिल्म, और 22 दिसंबर 2023 के दिन प्रभास का सलार आता है। लेकिन जब सलार आता है तो डंकी फिल्म की कमाई बहुत ही कम हो जाती है। लेकिन सलार का जो पहला WORLDWIDE Collection था Box Office पर वो 90 करोड़ रुपया था, और पहले दिन जो डंकी कमाई की थी लमसम 30 करोड़ के समथिंग कमाई की थी। ये सलार से बहुत ही कम है। देखी जाए तो कई सालों से Bollywood साउथ से बहुत ही नीचे गिरता जा रहा है। इसका कारण क्या है, क्या आप जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में हम शायद आपको बताने वाले हैं। जानते हैं क्यों साउथ Bollywood से आगे जा रहा है? इसका कारण एक ही है कि जो कंटेंट लाता है, जो फिल्म की कहानी लाता है साउथ, वो Bollywood वाले कभी नहीं दिखाते। Bollywood वाले अक्सर हिंदू मुस्लिम करके लड़ाते हैं और साउथ वाले एकदम अलग तरीके से फिल्म को बनाते हैं और दिखाने का काम करते हैं। हालांकि साउथ में कुछ फिल्में ऐसी भी हैं जो हॉलीवुड को भी फेल कर देती हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि Bollywood, क्या Bollywood का जो डंकी फिल्म है, यानी Shahrukh Khan की फिल्म 3 दिनों की कमाई कितनी है? क्या 2 दिन में सलार फिल्म प्रभास की कितनी कमाई कर चुकी है? ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में बने रहिए। हम आपको बताते हैं कि साउथ की फिल्म सलार कितनी 2 दिनों में कमाई कर चुकी है और डंकी फिल्म 3 दिनों की कमाई कितनी है, ये जानिए। क्रिसमस डे के मौके पर रिलीज हुई प्रभास की फिल्म सलार ने पहले दिन रिकॉर्ड तोड़ कमाई किया। पहले दिन के मुकाबले दूसरे दिन की कमाई में थोड़ी बहुत गिरावट हुई। हालांकि इसके बावजूद सलार ने डंकी को पीछे छोड़ दिया। 2 दिन के बाद सभी भाषाओं में फिल्म ने Box Office पर सेंचुरी पूरी कर ली है। सलार को खास तौर से साउथ में अच्छी रिस्पांस मिल रही है। तेलुगु भाषा में सलार ने 101 करोड़ रुपए के कलेक्शन कर लिया है। जानिए 2 दिनों की कलेक्शन कितनी हुई सलार की। सलार ने दूसरे दिन सभी भाषाओं में 56.35 करोड़ रुपए की कलेक्शन किया। दूसरे दिन सलार की कमाई सैंतीस पॉइंट सत्तासी फीसदी की गिरावट दर्ज हुई है। हालांकि साउथ के मुकाबले हिंदी की कमाई में उछाल आया है।
हिंदी वर्जन में हिंदी वर्जन ने 16.35 करोड़ रुपए के कलेक्शन किया है। तेलुगु वर्जन ने दूसरे दिन 34.25 करोड़ रुपए, मलयालम ने 1.75 करोड़ रुपये, तमिल में 3.5 करोड़ रुपये और कन्नड़ में 0.95 करोड़ रुपए के कलेक्शन किया है। दूसरे दिन के बाद फिल्म की कुल कमाई एक सौ सैंतालीस पॉइंट फाइव करोड़ रुपया हो गई है। सलार ने पहले दिन 178.7 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था। वहीं भारत में पहले दिन सभी भाषाओं में 90 करोड़ रुपए की कमाई की थी। तेलुगु भाषा में छाछठ पॉइंट सतहत्तर करोड़ रुपये, मलयालम में थ्री पॉइंट पचपन करोड़ रुपये, तमिल में थ्री पॉइंट पचहत्तर करोड़ रुपये और कन्नड़ में जीरो पॉइंट नाइन करोड़ रुपये की कमाई की थी और हिंदी में पंद्रह पॉइंट पचहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की थी। सलार के ये हफ्ता काफ़ी अहम है। क्रिसमस और न्यू ईयर की छुट्टियों कमाई में इजाफा हो सकता है। सलार के साथ रिलीज हुई Shahrukh Khan की फिल्म डंकी ने तीन दिन में चौहत्तर पॉइंट बयासी करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। डंकी ने पहले दिन उनतीस पॉइंट टू करोड़ रुपये, दूसरे दिन बीस पॉइंट बारह करोड़ रुपये और तीसरे दिन पच्चीस पॉइंट फाइव करोड़ रुपये का कलेक्शन किया था। दूसरे दिन के मुकाबले तीसरे दिन फिल्म की कमाई में छब्बीस पॉइंट पचहत्तर फीसदी का उछाल आया है। तो आप लोगों ने देखा होगा किस तरह डंकी सिनेमा घरों में अपना दम अब तोड़ रहा है। लोग सलार को देख रहे हैं, प्रभास को देखने जा रहे हैं। ये Shahrukh Khan की कोई हम बुराई नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग होंगे कि कहेंगे कि Shahrukh Khan की आप बुराई कर रहे हैं, ऐसा नहीं है भाई साहब। हम Shahrukh Khan की क्यों बुराई करें, हम साउथ की बड़ाई कर रहे हैं कि साउथ ऐसा कंटेंट लाता है, ऐसी चीजों को दिखाता है जो लोग देखना चाहते हैं। क्योंकि साउथ में वो चीज होती है जो शायद कभी फिल्मों में, किसी फिल्मों में दिखाई नहीं जाती है। लेकिन अगर वही Bollywood में आएंगे यानी हिंदी फिल्मों में, तो सेम वही कंटेंट होगा, किसी इतिहास पे होगा, तो कहीं कोई मतलब ऐसा चीज उठाकर डाला जाएगा जो ऑलरेडी आप जानते होंगे। लेकिन साउथ में सस्पेंस वाली कहानी अक्सर बनती है। आप बाहुबली देखे होंगे, आरआरआर देखे होंगे, ऐसे तमाम फिल्में हैं साउथ की जो सुपर डुपर हिट रहे, जो कई हजार करोड़ रुपया कमाई थी। वहीं देखी जाए तो जवान और पठान Shahrukh Khan की पहले चली थी, हजार करोड़ से भी ऊपर कमाई थी, लेकिन डंकी फिल्म ऐसा लग रहा है कि हजार करोड़ रुपया क्या 500 करोड़ रुपया नहीं कमा पाएगी। लेकिन देखी जाए सलार फिल्म जो प्रभास की है, साउथ की फिल्में हैं, वो हजार करोड़ का पार शायद हो सकता है। हम चाहें, हम सोचे कि आपको ये रिव्यू बताई जाए, क्योंकि सिनेमा घरों में जंग छिड़ा है साउथ और Bollywood को लेकर। चलिए लेते हैं आपसे अलविदा, देखते रहिए TV Samachar. नमस्कार।